नमस्कार मैं प्रेक्षा और आप देख रहे हैं दा खबरदार नियूज सोमवार को ग्राम गोदाई के ग्राम वासियों ने पटवारी द्वारा रिश्वत लेकर काम करने के संबंद में अनुविभागी अधिकारी के नाम नायाब तहसीलदार को ग्यापन सौपा जिसमें लेक है कि ग्राम गोदाई पटवारी हलका नंबर 30 सरकिल बहरोल में पटवारी के पद पर पदस्त हैं मध्य प्रदेश शरकार द्वारा घोशित मुख्यमंतरी सम्मान निधी योजना के ग्राम गोदाई में फॉर्म भरे जा रहे हैं पटवारी द्वारा 500 रुपे प्रती फॉर्म के लिए जा रहे हैं जो व्यक्ति 500 रुपे नहीं देता है उसका नाम लिस्ट में शामिल नहीं किया जाता है इस संबंद में किसानों द्वारा आपत्ती की गई तो पटवारी मेडम नाराज होकर गई और धंकी देकर चली गई कि तुम लोगों पर कारिवा ही कर रहे हैं बाद में ग्यात हुआ कि तेज प्रताप सिंग बुंदेला के खिलाव जूटी शिकायत दर्च करा दी गई है कि वह सरकारी काम में बाधा पैदा कर रहा है जबकी वास्त विक्ता यह है कि मैडम रिश्वत के रूप में पैसे लेकर फॉर्म कंप्यूटर पर अप्लोड कर रहे थी ग्रामीरों ने उचत कारिवाही की मांग की है सागर बंडा से अनिल वर्मा के साथ सल्मान कुरैशी की रिपोर्ट देखते रहिए दा खबरदार नियूज आपका नाम क्या है जितेंदर मसरा कहां से आये हैं गौंदः इकराम गौंदः चकेरी पंचायद क्या समस्या है हमारे यहां के पटवारी हैं जो जो कि टेका उनके पास अपर कुछ भी काम ले कर जाओ बगर पैसे लिए कुछ भी काम नहीं करती है और जो सास की सरकारी का कि अघिल्म होते हैं इनके लिए वो खुद आती है और चर्व कीद्ब घ्र सीदी और दी आ च्छली आड़ाती है वहीं पे बैठती है और वहीं प्र कि दूब काम होता है वहीं से करवाती है और पैसे मांगते हैं और अपने उस पर आपको करवाना हो वहां करवाद काड़ हो चाहिए करसी से विवस्तित कोई भी कारिया हो कुछ भी काम होगा हम लोगों को अभी तक के लिए उनसे नरासा ही प्राफ हुए कभी भी कुछ नहीं होगा कि चलो पटवारी मेंडम ने हमार करें लोगों फरबाद में गयाद हुआ कि यहां पर गया पंदिया तो नकाम है मैंड़ा आपका क्या नाम है यहां किसलिए आये हैं मैंडम के हमारी जो जनता आई है उनसे हमको सुनने के लिए मिला है कि मैंडम पासुर रुपे मांगी तो वसमस्या के बारे में आपकी हमाए किस चीज के पैसे मांगे जाती है जो सम्मान नहीं थी अभी मने दी जा रही है उसके माम लें बताया जा रहा है कि हम से पासुर रुपे मांगी जा रहा है तो हमने है ठीक है हम तुमारे साथ हैं तुमके साथ हमाए है